नमासकार दोस्तों, पिछले तीन महीनों से मनिपूर में भयंकर एथनिक वाइलेंस देखने को मिल रहा है। एक लंबे समय तक हमारी सरकार, पॉलिटिशिन्स और गोधी मीडिया इस पर चुप रहे थे, इस इशू को इग्नोर करने की कोशिश करी थी। लेकिन जब बात हग से पार हो गई, इस ख़बर को दबाय रखना नामूंकिन हो गया। सुप्रीम कोट का जब इस पर बयान आ गया, तब जाकर इन्हें चुप़ी तोड़नी पड़ी। हमारे प्रधान मंतरी मोधी ने खुद इस मुद्दे पर 77 दिन तक चुप़ी बनाय रखी थी। वो 77 दिन जिनके बीच में ओफिशिल एस्टेमेट्स के अनुसार 50,000 से 60,000 लोग मनिपूर में डिस्प्लेस हो गए, अपने ही देश में रेफ्यूजीज बन गए। कड़िव 140 से लेकर 200 के बीच में लोगों की जाने गए, 5000 से अधा इंसिडेंट्स रिपोर्ट किये गए आग जनी के। यह आकड़े मनिपूर सरकार ने खुद दिये थे सुप्रीम कोर्ट को 10 जुलाई को। फिर एक दिल देहला देने वाला वीडियो सामने आये जिसमें एक औरत के खिलाफ बेहत बुरी तरीके से अत्यचार हो रहा था तब जाकर प्रधान मंतरी मोदी की तरफ से एक बयान दिया गया मनिपूर को लेकर। अभी भी जब सरकार में बैठे लोग मनिपूर की बात करते हैं ये what aboutism के तौर पर करते हैं। कहते हैं मनिपूर के बारे में क्यों बोल रहे हो वेस्ट बेंगॉल राजस्तान में जो हो रहा है औरतों के खिलाफ बहाँ पर भी आवाज उठा। आखिर क्या सच छुपाया जा रहा है मनिपूर को लेके इन नेताओं के द्वारा। क्या कारण है कि मनिपूर में ये ethnic violence शुरू हुआ और क्यों police अब इसे control नहीं कर पा रही है। मनिपूर के violence के पीछे छुपा एक larger agenda क्या है। ये कहानी इतनी गहरी है और इतनी हैरान कर देने वाली है कि इसे मुझे दो वीडियो में split करना पड़ा है। आज का ये वीडियो पार्ट वन है इस सिरीज का। आइए शुरू करते हैं। मनिपूर में जो violence हो रहा है ये दो ethnic communities के बीच में हो रहा है मेंली। मैतेई लोगों की community और कुकी लोगों की community। मनिपूर में law and order maintain करने वाल एक source ने India Today Media House को बताया था कि करीब 2000 घर मैतेई लोगों के जलाए गए हैं या वेंडिलाइस किये गए हैं और 1425 घर कुकी लोगों के जलाए गए या वेंडिलाइस किये गए हैं। इसके लावा 17 मंदिरों को और 221 चर्चों को भी जलाया गया या वेंडिलाइस किया गया अलग-अलग locations पर। ये रिपोर्ट थी 2 जून 2023 की। मनिपूर में हो रहे violence को समझने के लिए हमें इन दोनों communities के बीच मौजूद दरार को समझना पड़ेगा। एक ऐसी दरार जो ना सिर्फ political है, ethnic है बलकि geographical और economical भी है। जोग्राफिक लिए अगर पहले बात करें हम, मनिपूर के अगर आप नक्षे को देखोगे, तो ये नक्षा दो हिस्सों में बड़ी असानी से डिवाइड किया जा सकता है। पहला इमफाल वैली और दूसरी उसके आसपास की पहाडियां। जो वैली में मौझूद districts हैं, वो कुल मिलाकर 11% एरिया है मनिपूर का और जो पहाडियों में मौझूद districts हैं, वो करीब 89% मनिपूर का एरिया है। Politically बात की जाए, तो Manipur की Legislative Assembly में 60 seats हैं. लेकिन वो जो 89% पहाडियों वाला एरिया है, उनको सिरफ 20 seatे मिली है Manipur Assembly में, और जो 11% Valley वाला एरिया है, उन्हें 40 seatे मिली है Assembly में. इसके बीछे एक कारण है Population. ज्यादा Population वाली की Areas में देखने को मिलती है. Census 2011 की अनोसार, वैली एरियाज में करीब 57% Population है Manipur की, और पहाडियों वाले एरियाज में करीब 43% Population है. लेकिन फिर भी Population का जो Ratio है और seatों का जो Distribution है, उसमें एक बहुत बड़ा अंतर है. Population 57 by 43, 1.33 ताइम्स ज्यादा है, लेकिन Assembly seats 40 by 20, almost double है. बहुत से लोग इस Disproportionate seatों के Distribution को Criticize करते हैं. अब इसके इलावा एक Economic दरार भी बनी है, Hill वाले एरियाज में और वैली वाले एरियाज में. पहाडियों में मौझूद districts ज्यादा गरीब हैं और वैली में मौझूद districts comparatively ज्यादा अमीर हैं. ये मुद्दा भी दर्शकों से एक चर्चा का मुद्दा रहा है. साल 2002 से लेकर 2017 के बीच में Congress की सरकार रूल कर रही थी मनिपूर को. 2017 के इस आर्टिकल को देखिए जिसमें Congress पर आरोप डाला जाता है कि उन्होंने पहाडियों के एरिया को development agenda से exclude करके रखा. फिर 2017 में बीजेपी पावर में आती है मनिपूर में इसी वादे को लेकर कि ये जो economic gap बन गया है पहाडियों और वैली के बीच में वो इसे कम करेंगे. बीजेपी के नए चीफ मिनिस्टर एन बिरेन सिंग एक campaign launch करते हैं Go to Hills and Go to Villages. इसका मकसद साफ था कि जो development है वो पहाडियों में भी लाई जाए. लेकिन पांच सालों तक सरकार में बने रहने के बावजूद भी ज्यादा फरक नहीं आता और 2022 में जब दुबारा से elections होती है मनिपूर में. ये hill और valley के बीच में मौजूद economic disparity अभी भी एक बड़ा करते हैं. जैसे कि 16% अपने traditional religion साना माहिजम को फॉलो करते हैं. इस religion के अनुसार ये nature की worship करते हैं. और अपने भगवान लैनी गंधू सना माही को मानते हैं. यहां कुछ मैतेई हिंदूस भी हैं जो सना माहिजम के कुछ elements को practice किया करते हैं. और इसके इलावा करीब 8% पंगाल बुलाया जाता है. और कुछ पसंटेज मैतेई community की Christianity को भी follow करती है. दूसरी तरफ पहाडियों में कुकी जोमी और नागा ट्राइबल कम्यूनिटी रहती है. ये लोग mostly Christians है. Mostly क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि एक बार फिर से कुछ पसंटेज इन कम्यूनिटी के अलग-अलग सब tribes में divided है. तो वहाँ पर उनके cultures और traditions और practices थोड़े बहुत vary करते हैं एक दूसरे से. तो उपर-उपर से देखा जाए तो मैतेई versus cookies का जो conflict है. ये Hindus versus Christians का conflict नहीं है. लेकिन क्योंकि मैतेई mostly Hindus हैं और cookies mostly Christians हैं, यहाँ पर ये दरार भी देखी गई है. और इस conflict में एक communal angle भी बनाया गया है. यही कारण है जिसकी वज़े से मंदिरों को और चर्चों को भी जलाया गया, vandalize किया गया. इस ethnic conflict के अंदर मौजूद communal class से हुआ क्या है कि एक community है लोगों की, जिनके लिए हालत बेहत खराब हो गया. मैं बात कर रहा हूँ करीब 3,00,000 लोग का जो वांग जिंग एरिया है. वहां पर मैतेई भीड ने एक institution पर आग लगाई जिसे मैतेई Christians चलाते थे underprivileged बच्चों के लिए. लेकिन एक बहुत बड़ा सवाल यहां पर यह उड़ता है कि मान लिया अलग-अलग दरारे मौजूद हैं दोनों communities के बीच में. सिरफ इ इतिहास पर एक नजर डालते हैं जिससे हमें बहतर समझ मिले इसकी. हिस्टोरिकली मनिपूर पर मैतेई राजाओं का राज रहा था. लेकिन धियान देने वाली बात यह है कि मनिपूर का मतलब पूरा मनिपूर या सिरफ वैली वाला एरिया या पहाडी वाला एरिया. इसी C. Scott ने एक किताब लिखी थी, The Art of Not Being Governed, An Anarchist History of Upland Southeast Asia. इस किताब में James बताते हैं कि वैली में जब भी किसी एक राज्ये की फॉर्मेशन होती थी, एक स्टेट, चाहे वो स्टेट एक एक एमपायर हो या फिर एक सरकार, पहाडियों में हमेशा एक नॉन स्टेट बन जाती यह स्टेट और नॉन स्टेट की बीच में जो difference है, distinction है, यह उसे surplus करके पुकारते थे, यानि एक्स्ट्रा, वैली में नदिया थी, नदियों का मतलब था permanent settlement, लोग खेती करते थे, trade होती थी, लेकिन पहाडियों में life काफी अलग थी, पहाडियों में minimalism देखने को मिलता था आज के दिन भी हमें बहुत से लोग जंगलों में देखने को मिलते हैं, जो एक semi-nomadic life जीते हैं, shifting cultivation practice करते हैं, आपने स्कूल की किताबों में पढ़ा होगा, shifting cultivation होता है कि जब जंगल का एक area clear किया जाए, वहाँ कुछ फसले होगाई जाए और जब soil की fertility कम हो जाए, तो किसा और Central America में इसे मिलपा कहते हैं, Central Africa में मसोल, Brazil में रोका, Vietnam में रे, मध्या प्रदेश में बेवार या धहिया कहा जाता है, Western Ghats में कुमारी, Himalayan Belt में खिल, और North East India में इसे जूम cultivation कहा जाता है, और जो लोग ऐसी जिंदकी जीते थे पहाडियों में, उनके पास कोई surplus नहीं हो लेकिन वैली में तो अलड़ी लोग मौजूद थे, वैली में मौजूद लोगों ने अपने पर्मनेंट खेत बना रखे थे, अपने पर्मनेंट घर बना रखे थे, तो इसलिए होता क्या था, पहाडियों में मौजूद लोग historically इन वैली के लोगों को raid करते थे, अपने survival क यहां जोजफ प्रुदाउं का एक famous quote याद आता है, property is theft, या फिर जो इंडियन wisdom है, सभी भूमी गोपाल की ताकतवर लोगों ने एक बार अपने नाम रजिश्टियां करवा ली, और जो समाज के कमजोर लोग थे, उनको किसी को जमीन नहीं मिली, उसी को आज पिछड़ा पर कहा जाता है, उसी को आज आती पिछड़ा कहते हैं, उसी को आज शोसित समाज के लोग कहते हैं, SC, STK के लेकिन दुनिया में अकसर इतिहास में देखा गया है कि governance, rational, intellectual या spiritual discourse से नहीं होती, बलकि लालच और power struggle से होती है, वैली में मौझूद जो राजा महराजा होते थे, वो पहाडियों में मौझूद लोगों से अकसर एक deal कर लेते थे, एक तरह का social contract, कि देखो हम लड़ाई न करेंगे एक दूसरे के साथ, North East India में इसे POSA system बुलाया जाता है, तो इतिहास में अलग-अलग times पर शान्ती भी देखने को मिली थी इन communities के बीच में, हमारे पार इस historical records हैं जो हमें बताते हैं कि Naga Tribals आहोम आर्मी में सर्फ किया करते थे, especially under Lachit Borfukkan, वो महान आहोम जेनरल जिनोंने मुगलो की आर्मी को हराया था, अब ये situation more or less maintain रही early 1800 सक, जिसके बाद Burmese लोग आये और फिर British लोग आये, यहाँ एक तीन भाईयों की कहानी आती है, जो मैतेई royals थे, निंग थूजा डाइनिस्टी से, यह तीन भाई थे, मरजीत सिंग, चोरुआजीत सिंग औ राद में Burmese के हातों puppet बन जाता है, और फिर वही लोग इसे सत्ता से बाहर भी निकाल फेकते हैं, वही कहानी जो East India Company के साथ हुई थी, मैंने इस वाले वीडियो में बताया था कि कैसे British ने इंडिया का control take over किया था, और फिर पहले भाई वाला राजा भी कभी Burmese से मदद कभी British से, बहुत सी alliances बनती हैं, तूटती है, टिपिकल Game of Thrones fashion में, relevant यहां यह है जानना कि साल 1819 और 1826 के बीच में, मनीपुर Burmese occupation के अंडर आ जाता है, मैते रोयल गंभीर सिंग एक आर्मी रेस करते हैं, British की मदद से साल 1824 में, इसे मनीपुर लेवी कहा जाता है, और इन ही दोनों forces के बीच में, पहली Anglo-Burmese war होती है, इस war में यह मनीपुर लेवी, मनीपुर वैली को recapture कर लेती है, बर्मीज को वापस पीछे धकेला जाता है, और प्रिंस गंभीर सिंग, राजा गंभीर सिंग बन जाते हैं, फिर आगे चलकर एक peace treaty sign करी जाती है, बर्मीज और ब प्रोटेक्ट करने के लिए नागा लोगों से, जहां जैसा मैंने आपको पहले बताया, बहुत सारी अलग-अलग tribe थी जो पहड़ों में रहती थी, एक कुकी जोमी tribe हो गई, एक नागा लोगों की tribe हो गई, और सुमकर आपको लगेगा कि एक दूसरे देश से कुछ लोगो और इसके बिलकुल बगल में, बर्मा का चिन एरिया है, यानि म्यानमार, और इसके पास में ही आज के दिन के बांगला देश में चितागॉंग hill tracks है, यह सारे एरियाज जंगलों से भरे हुए हैं, पहाडिया हैं, और tribal कुकी लोग इन ही पहाडियों में रहते थे, क्यूंक एक दूसरे से ethnic ties share करते हैं, और इन्हें collectively zo people करके बुलाया जाता है, यह चीज जाननी इसलिए जरूरी है, क्यूंकि आज के दिन भी मिजोरम में हमें demonstrations देखने को मिलती हैं, कुकी लोगों के favor में, साल 2021 में मिजोरम के जो chief minister है, उन्होंने कहा था कि जो center government का stand रहा है, म्यान म्यानमार के refugees को लेकर, वो acceptable नहीं है, unregulated infiltration जो हो रही है देश में, obviously वो तो होनी नहीं चाहिए, लेकिन यहाँ पर जो emotional ethnic connection है, इन सारे tribal लोगों के बीच में, उसे ignore नहीं किया जाना चाहिए, इंडियन सरकार एक barbed wire fence लगा रही है, 390 km लंबा India म्यानमार बॉर्डर पर, जो की अच्छी चीज है, लेकिन जो refugees म्यानमार की इन पहाडियों से इंडिया में आ रहे हैं, म्यानमार में हो रहे violence से भाग कर, उनको लेकर भी कुछ constructive steps लिये जाने चाहिए, इंडियन government के दौर, और वैसे इस emotional connection से empathize करना, मैती लोगों के लिए भी मुश्किल नहीं होग 25,000 लोगों के अराउंड है, ये वाली organization और अपर म्यानमार हिंदू council की organization कोशिश कर रहे हैं कि people to people contact बनाये जाए, मनिपूर में रहने वाले मैतीस का और म्यानमार में रहने वाले मैतीस का, बीजेपी के MP तापिर गाउन ने भी कहा था कि उन्हें उमीद है कि प्रधार मंत लेकिन अभी की कहानी पर आएं तो मैती लोग complain करते हैं कि म्यानमार से कुकी चिन लोगों की alleged infiltration हो रही है मनिपूर में, हम अपने इतिहास पर वापस आएं तो जैसा मैंने आपको बताया था करीब 200 साल पहले कुकी लोगों को म्यानमार की पहाडियों से मनिपूर की जहां पर पहाडियां और वैली एक दूसरे से मिलती हैं ताकि इमफाल वैली के लिए वो जमीन बफर की तरह काम कर सके आगे चलकर आप एक और मैती राजा को देख सकते हो महराजा बोट चंद्र इस फोटो में चार कुकी बॉड़ी गार्ड के साथ खड़े हैं और यह तो के लिए या उनका समान उठाते हैं मनीपूर के राजा ने सोचा कि इन कुकी लोगों को ब्रिटिश के हाथों दे देते हैं लेकिन कुकी लोग जो थे उन्होंने लड़ने से मना कर दिया इंस्टेड उन्होंने ब्रिटिश के खिलाफ ही एक वर डेक्लेर कर दी यह हुआ सा audiobook recommend करना चाहूँगा मैं KUKU FM पर Behind Closed Doors राजनिती और अपराद कैसे अक्सर politics और crime का एक nexus देखने को मिलता है क्यों बहुत से politicians criminal और corrupt बनते हैं ये समझाय गया है इस audiobook में KUKU FM को नहीं जानते एक बड़ी audio learning का platform जहाँ पर धेल सारी ये सी audiobooks आपको सुनने को मिलेंगे History, Geography, Politics, Fiction, Non-Fiction Almost हर topic पर जाकर चेक आउट कर सकते हैं इसका link नीचे description में मिल जाएगा और coupon code यूज कीजिए धुरूफ 50 KUKU FM के पहले महीने पर 50% off पाने के लिए अब topic पर वापस आते हैं Late 1800s में जो ब्रिटिश हुकूमत के अंडर आती थी लेकिन पहाडियों में मौजूद cookies नहीं उसके अंडर आते थे एक reason तो इसके बीछे यही था कि पहाडियों के areas में British अपनी dominance नहीं जमा पाया था लेकिन दूसरा कारण ये था British लोगों खुद का जो attitude था tribal लोगों को लेकर वो ये था कि ये जो आदिवासी लोगे हैं तो बड़े savage होते हैं हम लोग बड़े civilized हैं हम इन्हें अपनी देश का part नहीं बनाना चाहते हैं कुछ areas British ने ungovernable की category में डाले थे और इसी के चलते असाम में उन्होंने एक inner line बनाई थी ये line पहाडियों में मौझूद tribal लोगों के जंगलों को British के control में जो farmlands हैं उसे separate करती है पहाडियों में मौझूद जो आदिवासी हैं वो unadministrated areas के अंडर आते हैं British ने इन unadministrated areas को कई अलग अलग नामों से बुलाया है जैसे कि backward tracks, excluded areas या partially excluded areas सल 1891 में British ने similar system लगाया मनीपूर में भी एक inner line बनाई जाएगी cookies को दूसरी तरफ रखने के लिए historian रामचंदर गूहा अपने essay savaging the civilized में बताते हैं कि कैसे British ने इन पहाडियों के region को Indian legislature में कभी लाने की सोची ही नहीं क्योंकि इन्हें लगा कि ये democracy के लिए fit नहीं होंगे Indian sociologist आंद्रे बेते ही कहते हैं कि tribal शब्द के दो बड़े extreme मतलब है एक तरफ आपने भी notice किया होगा कि कैसे लोग tribal आदिवासी लोगों को जंगली मानते हैं कि ये तो बड़े primitive लोग हैं simple minded हैं development के खिलाफ हैं और कई फिल्मों में भी इसी stereotype को बढ़ावा दिया जाता है कि ये देखो ये आदिवासी लोग हातों में ये spears लिए जिंगा लाला हू करते गूमते हैं और दूसरी तरफ लोगों के मन में tribal लोगों की perception होती है कि ये तो बड़े ही ecological wisdom से भरे लोग हैं ये हमेशा nature के साथ harmony में रहते हैं बड़े ही spiritual लोग है हमेशा लोगों की care करते हैं tribal music बड़ी अच्छी चीज है painting, dance, indigenous लोग और ये वाला stereotype हमें देखने को मिलता है अवतार जैसी फिल्मों में या कांतारा जैसी फिल्मों में साल 2006 में Indian government ने draft national tribal policy बनाई जो इस positive perception को बढ़ावा देती इस policy के अनुसार हमें इन आदिवासी लोगों को protect करने की जरुवत थी हम इनका culture preserve करें और हम इने mainstream में introduce करें बिना इनका character destroy की इस policy के अनुसार एक measure जो adopt किया गया सरकार के दौरा वो था inner line permit ये inner line permit हमें देखने को मिलता है आज के दिन नागा लैंड, मिजोरम और अरुनाचिल प्रदेश जैसी states में इसके अनुसार जो जंगल में रहने वाले ये indigenous लोग है इनके जंगल को protected रखा जाएगा और जो इनका local tribal culture है उसे maintain किया जाएगा लेकिन जब बात मनीपूर पर आई तो बात इतनी simple नहीं थी कई मैते ही लोगों ने protest किया इस inner line permit के implementation के खिलाफ आज से 7-8 साल पहले मैते ही लोगों का मानना था कि बहुत से migrants बाकी और states से इनके local market में दुकानों में आ रहे थे और इनके local culture को खत्रा था उस वक्त की जो Congress सरकार थी उन्होंने तीन कानून पास करने की कोशिश करी एक था Protection of Moneypour People's Bill 2015 और दो और बिल्स थे जो जमीन और दुकानों से related थे इन तीन बिल्स की मदद से effectively एक inner line permit मनिपूर को भी मिल जाता लेकिन जो पहाडियों में रहने वाले tribal लोग थे कुकी लोग उन्हें लगा कि ये जो बिल है वो उनके खिलाफ discriminate करता है मई 2016 में President Pranab Mukherji ने इस Protection of Moneypour People's Bill को reject कर दिया उन्होंने कहा कि ये बिल जिस तरीके से मनिपूरी इनसान को define करने के कोशिश कर रहा है वो गलत है Congress सरकार ने फिर एक नया version draft किया और उसे constitutional experts के पास भेजा यहाँ पर कई rounds of discussion हुए मनिपूर सरकार कुकी और नागा लोगों के बीच में और इसके चलते फिर मनिपूर पीपल्स प्रोटेक्शन बिल 2018 पास किया गया मनिपूर assembly में जुलाई 2018 में और इस वक्त नई BJP की सरकार अलड़ी पावर में आ चुकी थी मनिपूर में ये inner line permit system effect में आया 1st January 2020 से इसका मतलब यह था कि इंडिया की बाकी और states में रहने वाले non-मनिपूरी लोग उन्हें मनिपूर अगर आना है तो permit की जरूवत पड़ेगी चार अलगलग टाइप के permits हैं temporary, regular, special और labor permit इसे देखकर इंडिया की बाकी states में रहने वाले लोगों ने कहा कि ये तो fair नहीं है अपनी नाराजगी जताई और एक organization ने से Supreme Court में भी challenge किया इसी समय के round December 2019 में Home Minister Amitra ने लोगसभा में कहा कि मनिपूर को citizenship amendment bill के परव्यू से बाहर रखा जाएगा राज्यों की भावना को ध्यान में रखकर मनिपूर को हम इनर लाइन परमीट की system के अंदर ला रहे है ये है infamous CEA Act Citizenship Amendment Act जिसके अनुसार non-muslim minorities Pakistan, Afghanistan, Bangladesh में रहने वाली यानि कि हिंदू सिक्स, जैन्स, बुद्धिस, पार्सी, स्क्रिशिन्स जो इंडिया में आए है 31st December 2014 से पहले उन्हें Indian citizenship fast track पर grant करी जाएगी लेकिन मनिपूर के लोग इसे बिल्कुल नहीं चाहते थे तो होम मिनिश्टर ने कहा कि ये CEA वाला एक्ट मनिपूर में लागू नहीं होगा मनिपूर के लोगों का मानना था और in fact पूरी Northeast में रहने वाले लोगों का मानना था कि जो Hindu-Muslim वाला issue है वो तो side में कर लो लेकिन जो immigrants आ रहे हैं बाकी और देशों से हमारी states में रहने है हमें वो नहीं चाहिए आप शाद पूछोगे कि कैसे possible हो सकता है सेम देश में एक state यहाँ पर अपने अलग कानून बना रही है एक permit चाहिए बाकी देश के लोगों को उस state में आने के लिए क्या Indian Constitution ये allow भी करता है इसका जवाब कुछ हद तक हाँ है दोस्त Indian Constitution का 6th schedule अंडर Article 244.2 और Article 275.1 इसके अनुसार self-governance और dispute resolution allowed है ट्राइबल एरियाज के अंडर कस्टमरी लॉस के साथ ये करा जाता है ट्राइबल एरियाज में Autonomous Administrative Units बना कर जिने Autonomous District Councils कहा जाता है शौट में कहा जाए तो ADCs और इन ADCs के पास अधिकार होता है ऐसे कानून बनाने का जैसे की बहार के outsiders को tribal जमीन खरीदना allowed नहीं है Indian Constitution का ये six schedule apply करता है Assam, Meghalya, Tripura और Mizoram के कुछ certain tribal areas में साथ 1974 से Manipur में रहने वाली tribal communities की demand रही है कि इस six schedule को Manipur के पहाड़ी वाले areas में भी extend कर दिया जाए लेकिन ये अभी तक किया नहीं गया है लेकिन एक somewhat similar चीज़ करी गई है Manipur में यहाँ एक Manipur District Councils Act 1971 बनाया गया है जिसके चलते छे ADCs Manipur में establish किये गए February 1972 में ये वही साल था जब Manipur एक separate state बना अब इसके लावा एक Article 371 CB है हमारे Indian Constitution में जिसके अनुसार Indian President Manipur के hill areas से कुछ MLA's को elect करते हैं और एक hill areas committee की स्थापना करते हैं दूसरा जो Manipur के governor है वो Indian President को report present करते हैं हर साल की Manipur के hill areas में administration कैसी चल रही है और इसी Article 371C के अनुसार जो non-tribal लोग है वो जमीन नहीं खरीच सकते Manipur के hilly tribal areas में अब इस Article को लेकर एक misconception रहता है लोगों के मन में उन्हें लगता है कि मैती इसके पास सिरफ 11% जमीन है वैली में और कुकीज और नागास के पास पहाडियों में 89% जमीन है जो इसका मतलब है कि कुकीज और नागा इस 89% जमीन के मालिक बन गए लेकिन यहां ऐसा होता नहीं है वैली में जो मैती लैंडलोड्स हैं जो उस जमीन को ओन करते हैं वहाँ पर खेती करते हैं वो जरूर लैंडलोड्स हैं उस जमीन के हगदार हैं लेकिन कुकीज और नागास कोई लैंडलोड्स नहीं है जैसा मैंने वीडियो में पहले बताया था, ये ट्राइबल लोग हैं, अक्सर सेमी नॉमाडिक जिन्दकी जीते हैं अब दो साल पहले क्या हुआ दोस्तो, Hill Areas Committee ने एक Draft ADC Amendment Bill 2021 रेकमेंड किया इसके अनुसार जो Hill Area Committee है और जो 6 ADCs हैं, उन्हें और और आजादी दी जाएगी Congress के MLA जो थो यहां से वो दवायर के साथ interview करके कहते हैं कि जो constitutional safeguards हैं वो देश में अब cold storage की तरह बन गए हैं और यह bill एक जरिया है, Hill में रहने वाले लोहों के द्वारा अपने culture को preserve करने का Now, when an act which is there to empower the minorities is totally cold storage, then those people who are minorities for which special provisions of the law were enacted, then what happens to their lives? It goes from that to worse इनका मानना था कि जो existing HAC और ADCs हैं, वो इतने अच्छे से काम नहीं कर रहे हैं, उन्हें और आजादी देनी की जरूवत है सरकार से ताकि वो और functional बन सके और इनका ये भी कहना था कि ये बिल वैली में रहने वाले लोगों के खिलाफ नहीं था अब यहाँ पर एक बार फिर से आप में से कुछ लोगे मन में सवाल आएगा कि ये क्यूं जब हम सब देशवासी एक देश में रह रहे हैं हर इंडियन सिटिजन को अधिकार होना चाहिए देश में कहीं भी जमीन खरीदने का ट्राइवल लोगों को ये स्पेशिल राइट क्यूं दिया जाए यहां मैं आपको कहूंगा थोड़ा colonialism के बारे में सोचो एक तो होता है वो traditional colonialism की military power और political control का इस्तिमाल करके एक जगहें पर कबजा करना जैसा ब्रिटिश ने इंडिया पर किया था लेकिन इसके इलावा एक नए जमाने का कोलोनियलिजम भी होता है इसमें एक economic imperialism और cultural imperialism जैसी चीज़े आती है उधारन के तोर पर देखो चाइना ने African देशों में जाकर क्या किया है अपनी military का इस्तिमाल करके उन देशों को occupy नहीं किया है बलकि पैसे का इस्तिमाल करके उन देशों को कर्ज में डुबा दिया है जिसकी वज़े से आज के दिन वो दुनिया का फैटेस्ट देश बन गया ये कुछ बड़े अच्छे उधारन हो सकते हैं नियो कलोनियलिजम की अब similarly मैं कहूंगा ये जो देश का concept है इसे दो मिनिट के लिए अपने दिमाग से बाहर निकाल कर imagine करो एक industrial शहर जहाँ पर अमीर लोग रहते हैं और एक जंगल जहाँ पर गरीब indigenous tribal लोग रहते हैं अगर वो अमीर लोग आकर उस जंगल में कहें कि ये रहा पैसा मुझे अपनी जमीन बेजदो अपना जंगल बेजदो मैं यहाँ पर एक farmhouse बनाऊंगा, एक resort बनाऊंगा या फिर एक coal mine बनाऊंगा तो क्या ये भी economic imperialism के दाएरे में नहीं आना चाहिए आदिवासी लोगों के लिए उनका जंगल ही घर है हमारे देश में कही न कहीं यही चीज देखी जा रही है अलग-अलग levels पर लक्षुद वीप, मध्या प्रदेश के बक्सवाहा, 36 गड के बस्तर डिस्ट्रिक्ट में, हिमाचल प्रदेश में और मनिपूर की पहाडियों में पहाडियों में रहने वाले जो tribal cookie और naga लोग हैं, उनकी क्या demand है वो कहते हैं कि मनिपूर की जो official भाषा है, वो मैतिलियों है, जिसे मनिपूरी भाषा भी कहा जाता है यह एक schedule language है, 8th schedule के अंदर मैति लोगों के पास उनकी valley है, उन्हें inner line permit भी मिला हुआ है, ताकि non-मनिपूरी लोग आकर उनकी जमीन occupy नहीं कर सकते valley में मौझूद लोगों को double seats भी मिली हुई है, assembly में, लेकिन हम cookie लोगों को क्या मिला है इसलिए एक लंबे समय से cookie लोगों की demand रही है कि उनकी लिए एक नई state बनाई जाए इसका नाम हो cookie land, यह demand late 1980s से ही उठाई जा रही है साल 1993 में जब नागा cookie clashes देखने को मिले थे, जिसमें करीब 1000 cookies मारे गए थे according to cookie national organization, तब से यह demand और भी ज्यादा बढ़ गई इसी organization का कहना है कि मैती लोगों ने cookie लोगों की मदद नहीं करी उस समय पर इसलिए हमें एक अपनी अलग state चाहिए साल 2012 में एक organization cookie state demand committee ने एक movement announce करी cookie land के favor में इन्होंने clearly कहा कि हम कोई separate देश की demand नहीं कर रहे हैं हम इंडिया के अंदर एक separate state की demand कर रहे हैं और दूसरा इनका कहना है कि अगर हमें separate state नहीं मिलता कम से कम हमें six schedule के अंदर तो ले आओ अगर six schedule के अंदर चार North Eastern states हो सकती हैं तो मनीपूर क्यों नहीं इसके बाद तीसरा इनका कहना है कि अगर six schedule के अंदर नहीं लाना तो कम से कम ये ADC amendment bill 2021 पास कर दो ताकि हमें थोड़ी और autonomous power मिल सके हमारी hill area committee को और हमारे ADCs को लेकिन ये demands पूरी करना तो छोड़ो August 2022 में मनीपूर में BJP की सरकार कुछ और ही bill लेकर आती है जिसको लेकर लोगों में गुसा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और उसके बाद दो communities में नफरत घोलने का काम किया जाता है और कुछ ऐसा किया जाता है जो कांतारा फिल्म में भी दिखाया गया था ऐसी चीजे जिसकी वज़े से बाद में जाकर ये भयंकर ethnic violence देखने को मिलता है क्या थी ये चीजे इसकी बात करते हैं इस वीडियो के part 2 में वीडियो पसंद आया तो इतने आप ये वीडियो देख सकते हो यहां क्लिक करके How British Took Over India क्या Game of Thrones रचा ब्रिटिश ने इंडिया पर कबजा जमाने के लिए बड़ी डीटेल में explain किया है बहुत बहुत धन्यवाद